बच्चे हो या बड़े, रोज़ रोज़ वही भिंडी खाकर बोर हो जाते हैं। तो क्यों ना आज कुछ नया ट्राई किया जाए। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भरवा भिंडी की रेसिपी। इसे हम बिना लहसुन प्याज के बनाएँगे और ये सब्ज़ी दो से तीन दिन तक बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। तो अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं, ट्रेन या बस में यात्रा कर रहे हैं तो आप रास्ते में टिफ़िन में इसे रख सकते हैं। ये सब्ज़ी बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले भिंडी को हमें अच्छे से धो करके साफ़ कर लेना है और उसके बाद साफ़ कपड़े से इसे पोंछ कर सुखा लेना है। इसके बाद इस भिंडी के आगे और पीछे का भाग, यानी कि हेड और टेल को हमें काट कर अलग कर देना है इस तरह से। अब इसके बीच में हम एक कट लगाएँगे। ये देखिए, इस तरह से हमें कट लगा देना है और भिंडी को खोल करके चेक कर लेंगे कि इसमें कीड़े वगैरह हैं कि नहीं है। अगर भिंडी ख़राब है तो उसे अलग कर दें। अब इसका मसाला तैयार कर लेते हैं, जो कि भिंडी के अंदर हम भरने वाले हैं। यहाँ पर मैंने एक पाव यानी कि ढाई सौ ग्राम भिंडी ली है। एक छोटा चम्मच लेंगे दरदरा कूटा हुआ सौंफ पाउडर। आधा छोटा चम्मच हमें यहाँ पर लेना है भुना पिसा हुआ जीरा यानी कि रोस्टेड जीरा पाउडर। और लेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। आधा छोटा चम्मच लेंगे गरम मसाला पाउडर। और एक छोटा चम्मच हम लेंगे अमचूर पाउडर यानी ड्राई मैंगो पाउडर। डेढ़ छोटा चम्मच लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च और एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डालेंगे। लगभग एक छोटा चम्मच या फिर स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और हल्दी पाउडर लेंगे आधा छोटा चम्मच। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे सभी मसाले एक बराबर अच्छे से मिक्स हो जाएँ। और इस तरह ये पाउडर बनकर तैयार हो गया है। इसे हम ऐसे भी भिंडी में भर सकते हैं या फिर इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। इसमें हम सरसों का तेल ले सकते हैं या फिर अचार का बचा हुआ तेल है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लें। हाथ से मिक्स कर लेंगे तो और भी अच्छे से हो जाएगा। इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लें और फिर ये हो गया है तैयार। अब इसे हम भिंडी में भरेंगे। तो देखिए किस तरह से भरना है। इस तरह से भिंडी लेकर इसको खोल लेंगे जो हमने कट लगाया था और इसके बीच में इस मसाले को भर देंगे। बहुत ज़्यादा मसाला नहीं भरना है, जितना आ जाए बस उतना ही भरना है। इसी तरह से सारी भिंडी को हम मसाले भरकर तैयार कर लेते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसे आप ज़रूर ट्राई करें। इस तरह से देखिए हमने सारी भिंडियों को भर कर तैयार कर लिया है। इसके बाद कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे और उसमें डालेंगे दो या तीन टेबल स्पून सरसों का तेल। तेल गर्म हो जाए तो उसमें भिंडियों को इस तरह हम अरेंज कर देंगे। जो खुला हुआ भाग है, यानी कि जो ऊपर का भाग है जिसमें हमने मसाला भरा है, उसे ऊपर की साइड रखना है, जिससे मसाले कढ़ाई में गिरेंगे नहीं। आँच को हमें लो टू मीडियम रखना है। तेज़ आँच करेंगे तो भिंडी जल जाएगी और मसाले भी जल जाएँगे।
अब देखिए, एक चीज़ और भी ध्यान देना है कि अगर हम इसे सिर्फ तेल में पकाएंगे तो भिंडी जल जाएगी और मसाले भी जल जाएंगे और जो भिंडी की स्किन होती है वो भी कड़ी हो जाती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, दो या तीन टेबल स्पून पानी डाल देंगे और बस इसे ढककर छः से सात मिनट या आठ मिनट तक पका लेंगे। निश्चिंत रहिए, पानी डालने से भिंडी बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं होगी, बल्कि ये बहुत ही अच्छे से पक जाएगी। जब दो तीन मिनट हो जाए तो एक बार उसे ढक्कन हटाकर धीरे से पलट लेंगे। मसाले इसके बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेंगे, निश्चिंत रहिए। आराम से इसे आप पलटा सकते हैं और फिर से ढककर तीन चार मिनट और पका लेंगे। देखिए, चार मिनट बाद देखते हैं, ये देखिए भिंडी कितनी अच्छी पक गई है और सारे मसाले भी इसके भिंडी के अंदर हैं, बिल्कुल भी बाहर नहीं निकले हैं। इस तरह से भरवा भिंडी बनाकर आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकती हैं, सभी को ये बहुत अच्छी लगेगी। इसे आप रोटी, पराठे या फिर चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं। तो अब बताइए मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.